हाय फ्रेंड्स, चलिए एक और जो है आपके लिए देखेंगे, आप ये कोस्टर लेकर आई हूँ। देखिए कितना खूबसूरत सा कोस्टर है ये, आप किसी भी दो कलर से बना सकते हैं, बहुत इजी है, बैठे बैठे हार्डली आधे घंटे में कोस्टर बन जाता है। और आप इसी तरीके से अपने जितने भी चाहिए कोस्टर, बड़ा छोटा, वो आप बना सकते हैं। इसके लिए जो है मैंने Crochet ली है, थ्री एम एम की Crochet है। और इस तरीके से मैं सिल्क की वूल ले रही हूँ। आप चाहे तो सिल्क की ले लीजिए, वूल ले लीजिए, ये बेसिकली थ्रेड है, वूल नहीं है, सिल्क की थ्रेड है। अब आप थ्रेड ले लीजिए, कॉटन थ्रेड ले लीजिए, सिल्क का ले लीजिए, या फिर वूल से भी इसे बना सकते हैं। अगर आप सर्दियों के लिए कर रहे हैं तो आप इसे वूल से भी बना सकते हैं। तो देखिएगा किस तरीके से करेंगे अब हम इसे। अब आपने क्या करना है, पहले तो हम इसे एक नॉट बनाएंगे इस तरीके से। ऐसे लिया आपने, ये लिया और एक नॉट बना लिया, ये बन गया आपका नॉट, ये देख रहे हैं आप। अब हमने चार फोर स्टिचेस डालने हैं, यानी कि चार चेनें डालनी है। एक, दो, तीन और ये चार। ये चार देख रहे हैं आप। अब ये चार चेनें डालने के बाद जो पहली चेन है ये वाली, इसमें डालिएगा इस तरीके से, ऐसे ये धागा लेंगे इस तरीके से, इसमें से एक चेन निकालेंगे और ये चेन हम इसमें से निकाल लेंगे ऐसे। ये देख रहे हैं इस तरीके से बन गया। अब ये जो चेन है इनमें से हमें बारह बार बनाना है। कैसे बनाना है? डबल चेन। ये लिया आपने ऐसे, फिर इसके सेंटर में डाला, ऐसे लिया और तीनों को इकट्ठे ऐसे एक कर दिया। अगेन ऐसे लिया डबल चेन करने के लिए, फिर बीच में से लिया, फिर ऐसे निकाला। अब तीन में से तीनों में से निकाल लेना है, यानी कि दो बार हो गया। अगेन लिया, फिर डाला, ऐसे लिया और तीनों में से निकाल लिया, तीन। अब बारह बार ऐसे ही करना है। ये चार देख रहे हैं आप ऐसे, ये पाँच और ये बारह। अब ट्वेल्व टाइम्स आपने इस तरीके से कर लिया। अब जो ये पहली चेन है ये इसमें डालेंगे इस तरीके से, देखेंगे ये ऐसे डाला आपने और इसमें से इस चेन को ऐसे निकाला और फिर इसमें से निकाला, तो यहाँ पे आपका ये ऐसे बंद हो गया, देख रहे हैं आप। अब क्या करना है, इसे तो मैं यहीं रहने दूंगी, लेकिन इसे लॉक करना है हमें, तो इसे लंबा खींच के आप इस तरीके से यहाँ से ऐसे लेंगे और फिर इसे खींच देंगे। तो ये देखेंगे आप यहाँ पे लॉक हो गया, ये देखिए ये बंद हो गया। अब हमने लेना है दूसरा कलर। अब देखिए दूसरा कलर लेने के बाद किस तरीके से बनाऊंगी इसे मैं। ये है आपका इस तरीके से। अब ये यहाँ पे हमारा लॉक हुआ है तो इसके जस्ट नेक्स्ट चेन पे मैं ऐसे लूँगी, ये देख रहे हैं आप, ये लिया, इसको लिया, नेक्स्ट वाले को ऐसे, इसे थोड़ा सा लंबा रखिएगा ताकि इसे आप बाद में सुई से बंद कर पाएँ। और यहाँ से हम पहले इसमें ऐसे बनाएंगे, ये देख रहे हैं आप, ये बनाया। अब करना क्या है, इसी में से एक और बार आपने निकालना है ऐसे, और फिर ये लेना है, दोनों में से निकाल लेना है। अब जो इसकी अगली चेन है इसमें डालेंगे इस तरीके से, ये डाला, ऐसे लिया, ध्यान से देखिएगा, और इन दोनों में से आपने ये निकाल लिया। अगेन इसी में डाला, इसी वाले चेन में, यानी कि एक चेन में से हम दो चेनें बना रहे हैं। ये डाला और फिर इन दोनों में से निकाल लिया। इसके फिर नेक्स्ट चेन पे आए आप, ऐसे ये लिया और इन दोनों में से निकाला, अगेन उसी चेन में डाला ऐसे और निकाला। अब ये राउंड में आप पूरा इसी तरीके से करते हुए जाएंगे, यानी कि हर एक में हम दो बार कर रहे हैं। ये देखिए, ये डाला आपने ऐसे, दो में से निकाला, फिर इसी में डाला ऐसे, फिर दोनों में से निकाला, फिर नेक्स्ट चेन पे आए ऐसे, फिर दोनों में से निकाला, फिर उसी में डाला ऐसे, दोनों में से निकाला। तो जो हम ये कर रहे हैं इससे क्या होगा कि ये थोड़ा बढ़ जाएगा आपका, यानी कि बड़ा हो जाएगा। फिर नेक्स्ट चेन में डाला आपने ऐसे, दोनों में से निकाला, अगेन इस चेन में डाला ऐसे, दोनों में से निकाला। ये देखिएगा यहाँ पे आ गए आप। अब ये लास्ट है हमारा, इसमें से आपने एक ही चेन निकालनी है। जो लास्ट का हमारा बचेगा उसमें से एक ही चेन निकाल के ऐसे करेंगे। ये कर लिया आपने। अब ये जो फर्स्ट चेन है ये इसमें डालेंगे आप इस तरीके से ऐसे, और ये निकाला, फिर इसमें से निकाला। ये देखिए इस तरीके से हो गया। अब इसे आप ऐसे, क्योंकि हमें इसे लॉक करना है, लॉक करना ज़रूरी है, मैं काटूंगी नहीं, मैं इकट्ठे जब दोनों को चलाना है तो मैं काटूंगी नहीं, बट लॉक करना है। तो इसको ऐसे लिया, इसमें से आपने इस तरीके से गोला निकाला और खींच दिया। ये देखिए, तो यहाँ पे आपका ये लॉक हो जाएगा। देख रहे हैं आप, ये लॉक हो गया। अब आ जाइए फिर से येलो वाले पे। अब येलो वाला जहाँ पे है उसी चेन पे लीजिएगा। मैं थोड़ा सा आगे पीछे इसलिए रख रही हूँ क्योंकि एक साइड साथ रखते हैं तो वो अजीब सा एक अनइवन सी चीज़ आ जाती है, तो हल्का सा एक आगे पीछे चेन हम रखते हैं। अब देखिए इसमें क्या करना है आपने, क्योंकि अब जो मैं बता रही हूँ वही आपने इसको पूरे राउंड में रिपीट करना है। ये लीजिए, लिया आपने, तो ये वाला है इसका चेन, ये देखिए, ये ये देख रहे हैं आप, ये बैक में देखेंगे आप, ये लिया ऐसे और इसका नेक्स्ट लिया ऐसे और इन दोनों में से निकाल लिया। फिर नेक्स्ट चेन लिया ऐसे और इन दोनों में से निकाल लिया। नेक्स्ट चेन लिया, यानी कि हर चेन में एक ले रही हूँ। ब्लू वाला मैंने हर चेन में दो लिया था और येलो वाला मैं हर चेन में एक ले रही हूँ। ये देखेंगे आप, पूरा राउंड आपने इसी तरीके से करना है, हर चेन में एक एक चेन बनानी है। ये देखिए, हर चेन में एक चेन बनाएंगे आप। अब ये देखिए लास्ट में आ गए एक एक करके। अब जो पहला वाला है इसमें आपने ऐसे लेना है और ये लिया और फिर इसमें से निकाला। एंड अगेन हम इसे लॉक करेंगे। लॉक करना ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पे ढीला रहेगा नहीं तो। ये आपने इसमें से निकाला और इसे खींच दिया। ये देखिए, ये ऐसे। अब फिर से ब्लू वाला लेना है, हर एक में दो दो करने हैं जैसे इससे पहले किया उसी तरीके से एग्जैक्टली लेना है। तो ब्लू वाला आपका यहाँ पे है, देखेंगे आप थोड़ा सा आगे है वो, तो इस एक चेन छोड़ के इस वाले चेन पे है, देख रहे हैं आप ये। अब हमने यहाँ से फिर वही दो दो फंदे करने हैं, तो आप इस तरीके से करके एक निकाला आपने ऐसे, फिर इसी में डाला, फिर ऐसे लिया, इन दोनों में से निकाला, इसकी अगली चेन में डाला, ऐसे लिया, दो का एक किया, फिर उसी में डाला, फिर लिया, फिर दो का एक किया, फिर नेक्स्ट चेन में लिया, ऐसे, यानी कि पूरी लाइन अब हमने एक चेन में से दो दो निकालने हैं। ये किया, फिर उसी में डाला, फिर तो इससे क्या होगा, ये ये थोड़ा बड़ा बनता हुआ आपका जाएगा। अब अगर आपने बहुत बड़ा बनाना है, मैंने ज़्यादा बड़ा नहीं बनाया है, तो आपने ये तीन चार बार रिपीट करना है। एक में से देखेंगे इसी तरीके से, यानी कि ये दो लाइनें आपने रिपीट करनी है। पहले हम एक में से दो चेन ब्लू की निकाल रहे हैं और येलो वाली हम एक चेन बना रहे हैं। अब फिलहाल राउंड में आप इसी तरीके से करते हुए जाएंगे।
अब देखिए फिर से आगे हम इस तरीके से लास्ट में वही पहले वाले फंदे पे ऐसे डालेंगे, इस पे ये ऐसे लिया स्टिच पे आपने और इसमें से ऐसे निकाला। फिर वही इसको लंबा खींचूंगी और इसमें से मैं उसको निकाल लूँगी धागे को ऐसे करके, और इसे हम लॉक कर देंगे यहाँ पे। ये देखिए ये लॉक हो गया। अब येलो का फिर से एक चेन पूरी बनेगी, पूरी एक एक चेन, दो नहीं बनेगी फिलहाल, एक एक चेन जो भी हम येलो का कर रहे थे। ये यहाँ पे मेरा येलो है तो आप ये देखेंगे इस तरीके से ये लिया, ये लिया आपने, इसे बनाया और नेक्स्ट चेन पे लिया ऐसे, फिर इन दोनों में से निकाला, फिर नेक्स्ट चेन पे लिया, फिर इन दोनों में से निकाला, नेक्स्ट चेन पे लिया, इन दोनों में से निकाला, नेक्स्ट इन दोनों में से निकाला, फिर नेक्स्ट, ऐसे ही पूरी लाइन आपने ये येलो की अपनी करनी है। अब देखिए इस तरीके से हो गया। अब फिर से ब्लू लूँगी, लेकिन अब क्या करूँगी, क्योंकि मुझे अब बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं चाहिए, थोड़ा ही बड़ा चाहिए। आप ये देखेंगे जो मैंने बना रखा है, ये यहाँ पे भी दो चेन है, यहाँ पे दो चेन है, लेकिन जो तीसरी मैंने ब्लू लाइन ली है उसमें मैंने हर छः फंदों के बाद, यानी कि छः चेन्स के बाद दो चेन्स करी है। अब देखिएगा किस तरीके से, क्योंकि फिर मेरे को बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं चाहिए था। अगर मैं अगेन यही करूँगी तो बहुत बड़ा हो जाएगा। अब मैंने थर्ड में क्या किया कि छः चेनें ली है, फिर एक में से दो निकाले हैं, फिर छः चेनें ली है, फिर एक में से दो, इस तरीके से किया है। तो देखिए यहाँ पे दिखाती हूँ आपको कैसे करेंगे। अब फिर से वही ब्लू कलर यहाँ पे है तो एग्जैक्टली यहीं पे यहाँ से लूँगी, ये देखेंगा, ये लिया आपने और एक बनाया। अब यहीं पे एक और लूँगी ऐसे और निकाल लिया। ये मैंने एक में से दो किए। अब छः बार नॉर्मल सिंगल चेन करूँगी, ये देखेंगे ऐसे, एक ये लिया, दूसरी चेन पे दो, तीसरी चेन पे तीन, चौथी चेन पे चार, <clears throat> पांचवी चेन पे पाँच और छठी चेन पे छः। ये लिया आपने। इसके बाद फिर से इस वाली चेन पे एक के दो करूँगी, यानी कि मैं बीच बीच में बढ़ा रही हूँ। ये देखिए, ये किया आपने, निकाला और अगेन इसी में डालूँगी, अगेन इसी में डालूँगी और एक और बनाऊँगी, यानी कि बढ़ा लिया। फिर छः चेनें करूँगी ऐसे नॉर्मल, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। अगेन इसमें से एक के दो करूँगी। ये इसमें से एक बार किया, चेन निकाली, अगेन इसी में डाला, दोबारा चेन बनाई। तो देखिए हर छः के बाद अब यहाँ तक आपने इसी तरीके से करते हुए इसमें जाना है। अब देखिए उसी तरीके से इसे भी एंड अप कर दिया मैंने ब्लू वाले को। ये ये देखिए ये बनाया भी आपका। अब फिर से येलो लूँगी और वही पूरे में एक एक चेन करती हुई जाऊँगी। यहाँ पे है येलो, इस तरीके से ये वाला लिया, ऐसे निकाला, एक बनाया, नेक्स्ट चेन में लिया, ऐसे निकाला, इन दो में से निकाला, नेक्स्ट चेन में लिया, ऐसे इन दो में से, नेक्स्ट चेन, इन दो में से, नेक्स्ट चेन। इस तरीके से आपने जो है फिर पूरा राउंड ऐसे ही करते हुए जाना है, एक चेन। ये देखेंगे ये ऐसे, अब राउंड करते हुए जाइएगा इसे। अब आप ये देखिए फिर से बन गया। अब फिर से ब्लू जो स्ट्राइप करनी है, लेकिन वही छः फंदे, छः चेनें बनाऊंगी, एक का दो करूंगी इस तरीके से, जैसे पहले किया वैसे ही करूंगी। यहाँ पे स्टार्ट है, ये लिया आपने इस तरीके से, इसे बनाया, अगेन इसी में डाला और फिर ऐसे और दोनों को बना दिया। अब छः चेनें बनाऊंगी, एक, ये देखिए, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। ये छः बनाई आपने। एंड अगेन एक के एक में से दो, ये निकाला, ये बनाया, फिर इसी में डाला, फिर बनाया, ऐसे। फिर छः चेनें बनाऊंगी। अब राउंड भी इसी तरीके से करेंगे आप, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, फिर एक में से दो, ये डाला, ऐसे अगेन इसी में डाला और एक और। अब पूरा राउंड ऐसे ही करेंगे, छः चेने फिर एक में से दो, छः चेने फिर एक में से दो। अब ये देखिएगा इस तरीके से तैयार हो गया है। यहाँ पे मैं इसे तो बंद कर दूंगी, थोड़ा लंबा धागा छोड़ के बंद करूंगी क्योंकि इसे आगे हम सुई से बंद करेंगे। अब ये आपका कोस्टर आप ये देखेंगे तैयार हो गया। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी लटकन डाल सकते हैं या इसी की थोड़ी लंबी चेन डाल सकते हैं, वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ, बट मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मुझे एज it is ऐसे ही अच्छा लग रहा है ये। बट मैं आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ कि आप क्या कर सकते हैं कि आप इस तरीके से एक, दो, तीन, चार, चार चेन करके एक, दो, तीन छोड़ के चौथे नंबर पे आप इस तरीके से ऐसे एक, दो छोड़ के तीसरे नंबर पे आप इस तरीके से डाल के इन दोनों को दो का एक कर सकते हैं। ये आप इस तरीके से भी इसको थोड़ा सा साइड में कर सकते हैं, बट ऐसे कोई ज़रूरी नहीं है। आप ये देखेंगे मैंने ये वाला कोस्टर इस तरीके से ही बनाया हुआ है, बस ये देखेंगे आप, बहुत ही खूबसूरत सा कोस्टर है। आप इसे कुछ भी इसके ऊपर रख सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। अब अगर आप चाहेंगे कि आपने इसे बड़ा बनाना है तो जो मैंने डबल डबल चेनें की है सिर्फ दो बार की है, एक ही इस ब्लू पे एक इस ब्लू पे, तो आप तीसरे ब्लू पे भी डबल चेनें करेंगे तो ये और बड़ा हो जाएगा। यानी कि अगर आप इसे यूटेंसिल्स के नीचे रखने वाला जो डिश क्लॉथ होता है वो बनाना चाहे तो वो भी बना सकते हैं, आसन बनाना चाहे तो आसन भी बना सकते हैं। तो चलिए फिर बनाइए और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को। Thank you.